नमस्कार दोस्तों, आपके ही चैनल eduशाला पर आप लोगों का एक बार फिर से मैं बेहद स्वागत करती हूँ। जैसा कि हम सभी को पता है, UPSC 2021 की जो प्रारंभिक परीक्षा है वो अक्टूबर तक के लिए डिले हो गई है। तो हमारे पास मोटे तौर पर जो है साढ़े चार महीने या सवा चार महीने आप बोलिए, इतना समय सरप्लस में मिल गया है। लेकिन इस समय को आप सरप्लस मानने से पहले ये बात ध्यान में रखिएगा कि UPSC अपने कैलेंडर को मेंटेन करने के लिए ये संभावना है कि जो आपका प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के बीच का जो समय मिलता है उसको कम कर दे। अभी के कैलेंडर के हिसाब से आपको लगभग 80 दिन दिए गए थे। हो सकता है कि आने वाले टाइम में अक्टूबर में अगर आपका प्रीलिम्स होता है, जो कि होना ही है, तो आपकी जो मेंस होगा उसके लिए शायद आपको सिर्फ 60 ही दिन मिले। तो इन चीज़ों को जब आप कंसिडर करते हैं तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए कि कम से कम आपका जो optional है वो इस तरीके से प्रिपेयर हो कि अगर आपको सिर्फ 60 दिन भी मिले और जीएस के आपको 4 पेपर और एसए का पेपर भी मैनेज करते हुए चलना है, तो आपका वैकल्पिक विषय कम से कम आप कॉन्फिडेंस में हो कि मेरा तैयार है। ठीक है। इसके अलावा दूसरी बात आपने ध्यान ये रखनी है कि मार्केट में फिर से बहुत सारे टेस्ट सीरीज़, बहुत सारे नए नए कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं, लेकिन आपको उनके पीछे नहीं भागना है। ये इतना भी समय नहीं मिला है कि आप जीएस के चारों पेपर प्रिपेयर कर लेंगे, आप एसए भी प्रिपेयर कर लेंगे, आपका optional भी हो जाएगा, आप कोई टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन कर लेंगे। ऐसा नहीं करना है। देखिए, आपकी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कैसी है, आपने कितने मॉक टेस्ट अब तक सॉल्व किए थे, आप कितने मार्क्स जो हैं उसमें लेके आ रहे थे, इनको ध्यान में रखते हुए अभी भी आपको अपनी प्रीलिम्स की तैयारी के लिए कितना समय चाहिए, 2 महीना, 3 महीना, 3.5 महीना, उसके हिसाब से जो फिर एक्स्ट्रा समय मिलता है वो आपको मेंस के लिए रखना है। अगर आप अपनी प्रारंभिक परीक्षा को लेके कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि पहले आपको प्रीलिम्स ही तैयार करके उसको क्लियर करना है, प्रारंभिक परीक्षा के बाद ही मुख्य परीक्षा में बैठना है। तो देखिए, सबके लिए अप्रोच अलग-अलग होती है, हर किसी की जो है तैयारी, हर किसी की परिस्थिति, पिछला जो समय गया है, जैसे वो मेरी और मेरी फैमिली के लिए लगभग पिछले 1.5 महीने बेहद कष्टप्रद रहे हैं, लेकिन ईश्वर की कृपा से अभी, अ, चीज़ें जो है ठीक हैं। तो आपको ये देखना है कि आपका पिछला समय कैसा गया, उस समय में आप कितनी तैयारी कर पाए और कितनी तैयारी और करने की आवश्यकता है। इन बातों को ध्यान में रखकर आप अपना सेल्फ इवैल्यूएशन करके ये डिसाइड कीजिएगा कि मुझे क्या करना है। अपनी स्ट्रैटेजी आप चारों तरफ का सुन के खुद का देख के बनाइएगा, ठीक है। तो प्लीज़ मार्केट की चीज़ों के पीछे मत भागिएगा।
और मेरे बैकग्राउंड में एक चिड़िया थोड़ा गुस्सा है शायद, बहुत ज़्यादा बोल रही है, तो उसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलती हूँ अगर डिस्टर्बेंस आ रहा है तो वीडियो में, ठीक है। दूसरा मुझे आपसे ये कहना था कि इस आने वाले समय में अपनी optional को कैसे प्रिपेयर करना है, कौन से पार्ट पे आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और साथ में जो जीएस के बाकी पेपर हैं उनको कैसे मैनेज करते हुए चलना है। अगर इस पे आपको एक छोटी सी स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइएगा, वो वीडियो मैं आपके लिए ले आऊँगी। लेकिन फिर भी ध्यान ये रखना है कि इन सवा चार महीनों में सबसे पहले ये देखिए कि आपको अपने प्रीलिम्स के लिए कितना समय अभी भी चाहिए। उस समय के अलावा जो एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है वो उसमें आपको सबसे पहले अपना optional प्रिपेयर करना है। और आंसर राइटिंग के पीछे भी तब तक नहीं भागना है जब तक आपने सिलेबस का एक बड़ा हिस्सा पूरा नहीं कर लिया है। अगर सिलेबस ही पूरा नहीं है तो छोटा सा ही पोर्शन तैयार करके छोटे से ही पोर्शन की आंसर राइटिंग करके कुछ खास नहीं हो जाएगा। पहले तो आप अपना सिलेबस पूरा कीजिए ना। अगर आपका सिलेबस पूरा हो जाएगा, आपको चीज़ें याद होंगी, आपको कीवर्ड्स पता होंगे, तो ही तो आप आंसर राइटिंग कर पाएंगे, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं कि इस पूरे सफ़र में ये चैनल या मैं आपकी किस तरह से मदद करने वाले हैं। तो देखिए, हमने जो लास्ट में वीडियोस बनाने जहाँ पे ख़त्म किए थे, हम हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे थे, जिसमें जो कविता या आपका पद वाला जो साहित्य है ये हमने पूरा कर लिया था। आदिकाल से पढ़ना शुरू किया था और आधुनिक कविता, नव कविता तक हम जो है कंप्लीट कर चुके थे, यानी कि ये पोर्शन हमारा कंप्लीट है। इसके बाद गद्य की बात आती है तो इसमें हमने कहानी का इतिहास, इसकी एक वीडियो बनाकर डाल दी थी। इसके बाद उपन्यास का इतिहास और अन्य विद्याएं जो है आपकी आती है, इनकी वीडियोस को मैं आने वाले टाइम में एक एक करके चैनल पर अपलोड कर दूंगी ताकि हमारा इतिहास वाला सेक्शन ख़त्म हो जाए। अब बात करते हैं कि जो हमारा Paper 2 है, Paper 2 में से भी जो आपका पद वाला हिस्सा था उसके लगभग 5 कवि हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बाकी जो व्याख्या वाला पोर्शन है उसमें हमने कबीर की व्याख्या को जो है शुरू किया था, उसको मैं जो है ख़त्म कर दूंगी आने वाले 3 या 4 दिन में, ठीक है। 2 वीडियो ऑलरेडी आ चुकी हैं, बाकी वीडियो आज से कंटिन्यू हो जाएगी। और जो कबीर के बाद बिहारी, ठीक है, सूर, फिर आपकी अज्ञेय की कविता है, नागार्जुन है, मुक्तिबोध है, इन सब की कविताओं की व्याख्या हम एक एक करके पूरा करेंगे। तो मेरी तरफ से आपको ये प्रॉमिस है कि व्याख्या वाली वीडियोस अब आपको रेगुलर मिलेंगी। जो हिंदी साहित्य का इतिहास था उसकी वीडियोस थोड़े थोड़े डिले पे आपको मिलती रहेगी, लेकिन चैनल पर डेली जो है ऑल्टरनेट डेज पर या जैसे भी स्थिति रहेगी वैसे वीडियोस अपलोड होते रहेंगे। तो आप लोगों को कनेक्ट रहना है, वीडियोस को सुनते रहना है और व्याख्या वाली वीडियोस तो आपने साथ के साथ सुननी है, क्योंकि इसके लिए आपको कोई बुक खोलने की ज़रूरत नहीं है। स्क्रीन पर आपके सामने जो है लाइंस पड़ी हुई हैं, उन लाइंस की व्याख्या मैं आपको बताते जा रही हूँ, तो वो साथ के साथ में प्रिपेयर करते जाइए। इसके लिए आपको कोई किताब उठाने की आवश्यकता नहीं, कोई कॉपी पेन लेके बैठने की आवश्यकता नहीं, जब तक आपको ऐसा लग नहीं रहा है कि आपको कुछ चीज़ें नोट डाउन कर लेनी चाहिए। तो इसको साथ में प्रिपेयर करते चलिएगा, इसको बात के लिए मत छोड़िएगा, ठीक है। ये देखिए आसान होता है, एक बार पढ़ लेते हैं दिमाग में बैठ जाता है, उसमें नंबर लाने जो है उतने ही आसान होते हैं। तो तैयार कर लीजिएगा, आपका एक अच्छा खासा पोर्शन जो है वीडियोस के माध्यम से प्रिपेयर हो जाएगा। चलिए काफ़ी बातें हो गई क्योंकि आज पहला वीडियो था काफ़ी दिनों के बाद। अब हम आज के वीडियो की बात करते हैं। देखिए कबीर की जो सखियाँ हैं, ठीक है, उसमें जो है स्टार्टिंग के जो हंड्रेड दोहे हैं वो आपके सिलेबस में मेंशन किए गए हैं। इन हंड्रेड दोहों में से ट्वेंटी थ्री का जो है ऑलरेडी व्याख्या का वीडियो चैनल पे पड़ा हुआ है, जिन लोगों ने नहीं देखा है वो देख लीजिएगा। पहला वाली जो लगभग पैंतीस दोहे हैं वो गुरुदेव को अंग इसके अंदर आते हैं, जिसमें से तेईस हो गए हैं, ठीक है। आज हम चौबीस से लेके पैंतीस तक की व्याख्या को इस वीडियो के माध्यम से पूरा कर लेंगे और आपका गुरुदेव को अंग वाला जो हिस्सा है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद कल से हम सुमिरन को अंग स्टार्ट करेंगे, जिसको मैं दो वीडियोस में ख़त्म करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। चलिए, तो गुरुदेव को अंग के जो अंतिम दस या ग्यारह दोहे थे उनको हम आज की वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं। तो अब हम कैसे पढ़ेंगे, देखिए पहले मैं आपको दोहा पढ़ के सुनाऊंगी, उसके बाद एक एक वर्ड का मीनिंग हम देखेंगे, क्योंकि वर्ड्स के मीनिंग आपको एक बार याद हो जाएंगे तो व्याख्या करना आसान हो जाता है, और फिर उन मीनिंग्स की सहायता से हम अर्थ निकालने की कोशिश करेंगे। हम रट्टा एकदम नहीं मारेंगे, हम वर्ड्स के मीनिंग्स को पहचानने की, ध्यान रखने की कोशिश करेंगे और उन मीनिंग्स के माध्यम से हम जो है व्याख्या को करेंगे, एक कहानी की तरह चीज़ों को लेके चलेंगे। पहले वाला जो दोहा है इसको हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे, क्योंकि संदर्भ, प्रसंग और विशेष भी साथ में मैं आपको बताऊंगी। बाकी के जो दोहे होंगे उनमें संदर्भ, प्रसंग और विशेष ये क्योंकि समान रहने वाला है तो हमें उसको बार-बार रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है, बस व्याख्या ही मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। चलिए पहले दोहे से स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। सतगुरु मिलिया ता का भैया, जे मनी पाड़ी भोल, पासी बिंठा कपट्टा, क्या करे बेचारी चोल। सतगुरु यानी कि मेरे गुरु, ठीक है, ता मतलब तो, ठीक है, मिलिया मतलब मिलना, भया क्या हो गया, ठीक है, पाड़ी मतलब पड़ी हुई है, भोल मतलब भूल, भ्रांति, अज्ञान की एक चादर, ठीक है, बिंठा कपट्टा, कपट्टा मतलब कपड़ा, ठीक है, बिनठा मतलब कि नष्ट हुआ, खराब हो गया, ठीक है, क्या करे बेचारी चोल। चोल का मतलब होता है रंगरेज, जो कपड़ों को रंग देने वाला होता है ना वो। तो देखिए क्या हुआ, सतगुरु मिलिया ता का भया, सतगुरु मिले तो ऐसा क्या हो गया या उससे कुछ नहीं होगा। सतगुरु मिलिया ता का भया, सतगुरु मिल गए तो कुछ नहीं हुआ। जे मनी पड़ी भोल, मनी यानी कि जो मन पे भोल यानी कि भ्रांति पड़ी हुई है। पासी बिंठा कपड़ा, अगर कपड़ा ही नष्ट हो जाए, खराब हो जाए तो का करे बेचारी चोल, यानी कि जो रंगरेज है तो रंग है वो क्या करेगा। तो देखिए इससे क्या सेंस निकल के आता है, कबीर कहते हैं कि यहाँ पे जो शिष्य है उसके सच्चे मन के महत्व को उन्होंने बताया है। वो कहते हैं कि अगर सतगुरु मिल भी जाए तो भी क्या हुआ, यदि मन में भ्रांति ही पड़ी हुई है, अगर आपका मन ही साफ नहीं है तो सतगुरु के मिलने से भी कुछ हो नहीं पाएगा। ये वैसे ही है जैसे अगर कपड़ा मैला है, उस पर कोई रंग पहले से चढ़ा हुआ है तो उस पर एक दूसरा नया रंग नहीं चढ़ेगा और इसमें रंग रेज की कोई गलती नहीं है। कहने का तात्पर्य ये है कि जो तन रूपी कपड़ा है, देखिए माना क्या जाता है कि जो आत्मा है उस पे हमारा शरीर एक आवरण की तरह है, एक कपड़े की तरह है। तो कबीर कहते हैं कि जो तन रूपी कपड़ा है, ये जो शरीर है, अगर इस पे माया का रंग चढ़ा हुआ होगा, अगर आपके मन में ही मैल होगा, आप ही सांसारिक सुखों में आसक्त रहे होंगे, तो सदगुरु के मिलने के बावजूद भी आपको सच्चे ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती। फिर तो सतगुरु भी वैसे ही असहाय है जैसे एक मैले कपड़े पर नया अच्छा रंग चढ़ाने में किसी रंगरेज की कोई गलती नहीं है। ठीक है, यानी कि शिष्य का मन भी वैसे ही निर्मल होना चाहिए और प्रभु प्राप्ति के लिए उसके मन में उमंग होनी चाहिए, नहीं तो कोई लाभ नहीं है। ठीक है, देखिए इसका संदर्भ और प्रसंग कैसे लिखेंगे। लिखेंगे कि जो प्रस्तुत दोहा है वो हिंदी की जो भक्तिकालीन संत काव्य धारा के जो प्रतिनिधि कवि हैं कबीर, उनकी रचनाओं का संग्रह कौन सा, कबीर ग्रन्थावली। ठीक है, कबीर ग्रन्थावली में गुरु को अंग से लिया गया है। ठीक है, संत काव्य में गुरु के प्रति अनन्य कृतज्ञता जो है बताई गई है और इस दोहे में भी इसी भावबोध को जो है कबीर ने बताया है। ठीक है, व्याख्या हो गई कि जब तक शिष्य का मन जो है निर्मल नहीं होगा तो सतगुरु के मिलने से कुछ नहीं हो सकता। ठीक वैसे ही जैसे एक नष्ट या खराब कपड़े के ऊपर एक नया रंग नहीं चढ़ सकता और उसमें किसी रंगरेज की कोई गलती नहीं है। अब बात करते हैं विशेष की। ठीक है, तो देखिए संदर्भ प्रसंग हो गया, व्याख्या हो गई। विशेष में आप जैसे क्या-क्या बता सकते हैं कि पहली बात तो ये कि कबीर ने अपनी बात को बताने के लिए, संप्रेषित करने के लिए लोक जीवन से उदाहरण लिया है। ठीक है, ये तो लोक जीवन की बात है ना कि ऑलरेडी मैला कपड़ा है तो उस पर आप नया रंग चढ़ाओगे, ये तो आप अपने आसपास देखते हैं ना चीज़ें, तो अपनी बात को बताने के लिए लोक जीवन से उदाहरण लिया है। फिर आप क्या बता सकते हैं कि कबीर शिष्य के भी योग्य होने की बात करते हैं। कबीर कहते हैं कि अयोग्य शिष्य सदगुरु के मार्गदर्शन में भी कुछ नहीं कर सकता। फिर क्या बताते हैं कि संत काव्य धारा में जो गुरु है उनको ब्रह्म के रूप में जो है दिखा माना जाता है, जो केवल ज्ञान देता है, लेकिन जो उस ज्ञान प्राप्ति का मार्ग है वो शिष्य को, साधक को स्वयं ही चलना पड़ता है। ठीक है, तो इस तरह की जो बातें हैं जो मैंने पहली वीडियोस में भी बताई हैं, उनको आप जो है विशेष में लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। बूढ़े ते परी उबरे गुरु की लहरी चमकी, भेरा देखा जरजरा तब उतरी पड़े फरंकी। बूढ़े थे, बूढ़े मतलब डूबे, ठीक है, बूढ़ा मतलब डूबे, परी उबरे पर उबर गए, उद्धार हो गया। गुरु की लहरें चमकी, सदगुरु की जो ज्ञान की लहर है वो चमक गई, है ना। फिर भेरा देखा जर्जरा, भेरा मतलब बेड़ा, छोटी नाव, ठीक है, छोटी नाव देखी, ये तो जर्जर थी, खराब थी, एकदम नष्ट हो चुकी थी। उतरी पड़े फरंकी, उतरी मतलब उतर गए, फरंकी मतलब एकदम से फटक कर, छिटक कर दूर जा पड़े। ठीक है, तो बूढ़े थे परी उबरे। पहले जो ये भव सागर है, ये जो संसार है, ये जो माया का जाल है, है ना, इसमें आसक्त होकर मैं जो है डूब गया था, लेकिन फिर उबर गया। कैसे? गुरु की लहरी चमकी, जब गुरु ने अपने ज्ञान की चमक दिखाई, जब उस ज्ञान की सच्चाई पता चली तो फिर मैं उबर गया। कैसे? जब मैंने देखा कि मैं जिस मोह माया रूपी नाव में बैठकर इस भव सागर में जो है जा रहा था, और फिर मुझे गुरु ने सच्चा ज्ञान कराया, तो मुझे पता चला कि ये नाव तो बहुत जर्जर थी, जिस नौका पे मैं सवार था वो तो बहुत ही ज़्यादा मतलब टूटी फूटी थी, तो मैं फिर क्या हो गया, छिटक कर अचानक से उससे दूर हो गया। ठीक है, यानी कि गुरु के ज्ञान की आभा से जीवन का सच्चा ज्ञान प्राप्त हुआ है। ये वैसा ही है जैसे किसी को पता चल जाए कि जिस नाव पर वो बैठा हुआ है उसकी अवस्था बहुत ख़राब हो चुकी है और वो उस पे से उतर के अपने प्राणों की रक्षा कर ले। यहाँ पे क्या है, गुरु की असीम अनुकंपा का वर्णन जो है कबीर ने किया है। ठीक है, तो ये हो जाएगा। अब देखिए विशेष में यहाँ आप एक बहुत बढ़िया बता सकते हैं कि इस दोहे में जो है रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। ये आपके नोट्स में नहीं मिलेगा, इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, नोट्स में देखिए आपके ना जो विशेष है या जो व्याख्या है वो बहुत बेहतर तरीके से नहीं दी हुई है। तो अगर आप थोड़े वीडियो लेक्चर सुन लेंगे ना, तो जहाँ पे मुझे लगा कि व्याख्या को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, वहाँ पे मैंने अपनी जो है सर्च की है और फिर एक बेहतरीन व्याख्या मैं आपके सामने लेके आई हूँ, ठीक है। और जहाँ पे मुझे विशेष में कुछ नया ऐड ऑन करने के लिए मिल जाता है वो भी मैं आपको बताते हुए चलूँगी। तो आप लिख लीजिए, यहाँ पे रूपक अलंकार का बेहतरीन प्रयोग हुआ है। इसके अलावा अनुप्रास अलंकार भी यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है। संदर्भ प्रसंग आपका सेम रहेगा, व्याख्या आपकी सेम रहेगी। नेक्स्ट देखते हैं, गुरु गोविंद तो एक है, दूजा यह आकार, ठीक है। गुरु गोविंद तो एक है, दूजा यह आकार, आपा मेट जीवत मरे तो पावे करतार। गुरु गोविंद, गुरु यानी कि सतगुरु, गोविंद यानी कि ईश्वर परमात्मा तो एक है, एक है तो दूजा यह आकार, जो उनको दो अलग अलग, दूजा मतलब दो, आकार मतलब दो अलग समझता है, ठीक है। आपा मेट जीवत मरे, मेट मतलब समाप्त कर देना, खत्म कर देना, है ना। आपा मतलब अपना अहम भाव, ठीक है। फिर तो पावे, पावे मतलब प्राप्त करना, करतार, करतार मतलब परमात्मा, पंजाबी में जैसे करतार ईश्वर के लिए बोलते हैं ना, ठीक है, सृष्टिकर्ता जो ईश्वर को प्राप्त कर ले। तो यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ, देखिए, गुरु गोविंद तो एक है यानी कि सतगुरु और जो ईश्वर है वो तो एक है, ठीक है। दूजा यह आकार, आकार में एक दूसरे से अलग अलग होकर भी देखा जाए तो गुरु और प्रभु वास्तव में भाव रूप से एक ही हैं, ठीक है। और शिष्य जो है जब अपने अहम भाव को, अपने मैं को त्याग कर सांसारिक जीवन बंधनों से मुक्त हो जाएगा तो ही वो परमात्मा को प्राप्त कर सकता है। यानी कि अपने मन के अंदर के मोह को मिटा के गुरु की शरण में चले जाओ, और क्योंकि गुरु और गोविंद तो एक ही हैं तो आपको परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया गुरु गोविंद तो एक है, दूजा यह आकार, आपा मेट जीवत मरे तो पावे करतार। जब अपने आप को मिटा दोगे, मैं अपने अंदर की खत्म हो जाएगी तो ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। तो ये वाला जो दोहा है इसके विशेष में आप नोट कर लीजिए कि विरोधाभास जो अलंकार है उसका प्रयोग हुआ है, ठीक है। ये भी आपके नोट्स में नहीं है तो इसको भी लिख लीजिएगा, विरोधाभास जो अलंकार है उसका प्रयोग इसके अंदर हुआ है। बाकी यहाँ पे जो है गुरु और साधक हैं, है ना, वो जो गुरु हैं वो साधक को जो है उसका अंदर का सारा एक तरीके से मोह वगैरह को मिटा के, ठीक है, परम सत्ता से मिला दे रहे हैं। यानी कि गुरु और जो परम सत्ता है वो एक ही है, किसी एक की शरण में जाओगे, अपने मन को निर्मल करोगे तो ईश्वर की प्राप्ति हो जाएगी। इस तरह की चीज़ जो है कबीर आपको बता रहे हैं। फिर नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सेवेंथ।
कबीर सतगुरु ना मिलिया रही अधूरी शीश, स्वांग जती का पहरी करी घरी घरी मांगे भीस। ठीक है, देखिए कबीर सतगुरु ना मिलिया, जब सतगुरु नहीं मिलता है, जब सच्चे गुरु से आपने शिक्षा प्राप्त नहीं की है, रही अधूरी शीश, अधूरी मतलब अधूरा, सिंपल शीश मतलब शिक्षा, ठीक है, ज्ञान। स्वांग जति का पहरी, स्वांग मतलब कि भेष भरना, आडंबर, किसी चीज जो आप सचमुच में नहीं है उसके जैसी वेशभूषा पहन लेना, पहरी करी पहन कर, ठीक है, घरी घरी यानी कि घर घर जाकर, मांगे भीस, भीस मतलब भिक्षा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सत, अ, कबीर सतगुरु ना मिलिया, जब सतगुरु नहीं मिलते हैं, जब सच्चे ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है, रही अधूरी शीश, जब शिक्षा अधूरी रह जाए, आपने ज्ञान को पूर्ण रूप से आत्मसात किया ही नहीं, स्वांग जति का पहरी करी, तो आप क्या करते हैं, जति मतलब कि, अ, साधु है ना, तो आप साधु का, आप त्यागी का स्वांग भर कर रखते हैं, ठीक है, और फिर क्या करते हैं, घरी घरी मांगे भीष यानी कि भिक्षा मांगते हैं, द्वार द्वार याचक बन जाते हैं। तो प्रस्तुत जो साखी है उसमें कबीर कहते हैं कि सदगुरु के नहीं मिलने से शिक्षा अधूरी रह गई, और ऐसी अधूरी शिक्षा प्राप्त जो शिष्य है वो ज्ञान से रहित साधु का भेष धारण कर अपना बाह्य आवरण बदल के साधक तो बन जाता है और घर घर याचक बन के भिक्षा मांग के अपना जीवन यापन करने लगता है। यहाँ पे कबीर जो है गुरु के नहीं सतगुरु के महत्व को बताते हैं, यानी कि सतगुरु अगर नहीं मिला, सिर्फ गुरु से काम नहीं चलेगा, <clears throat> सॉरी, सिर्फ गुरु नहीं सतगुरु होने चाहिए जो आपकी शिक्षा को पूरा कर सके। और फिर दूसरा यहाँ पे कबीर क्या करते हैं, जो बाह्य आवरण है, जो स्वांग है, उनका खंडन करते हैं कि सिर्फ बाहर का भेष बदलने से कुछ नहीं हो जाएगा, आपके मन के अंदर ज्ञान पूरा होना चाहिए, ठीक है। दूसरा कबीर क्या बता रहे हैं कि जो मात्र स्वांग धरने वाले होते हैं उनकी भक्ति अधूरी रह जाती है, उनको ईश्वर प्राप्त नहीं होते, ठीक है, ये है। फिर आप जो है व्याख्या है <clears throat> अ, वो बिल्कुल सेम लिख देंगे, ठीक है। ब-, जैसे कुछ कुछ चीज़ें लिख सकते हैं कि कबीर की जो, अ, पंक्तियाँ हैं वो आज के दौर के लिए भी प्रासंगिक हैं। क्यों? क्योंकि आज के टाइम पे शिक्षा जब एक, अ, व्यापारिक वस्तु, एक वाणिज्यिक वस्तु बन गई है, विक्रय की वस्तु बन गई है, तो गुरु की हैसियत जो है कम होती जा रही है। तो ये पंक्तियाँ याद दिलाती हैं कि वास्तव में एक सच्चे मार्गदर्शक की कितनी आवश्यकता हम सभी को है, ठीक है। अब हम अपना नेक्स्ट वाला <clears throat> दोहा देखते हैं।
सतगुरु साचा सूर्यवा ताते लोही लुहार, ठीक है। सतगुरु साचा सूर्यवा ताते लोही लुहार, कसणो ते कंचन किया ताई लिया तत्सार। सतगुरु साचा, साचा मतलब सच्चा, सूर्यवा मतलब शूरवीर, बहादुर, पराक्रमी, ठीक है। ताते लोही लुहार, ताते मतलब तप्त, तपाया हुआ, ठीक है। लोही लुहार यानी कि लुहार का वो लोहा जो भट्टी में लाल हो जाता है ना, जिसको लुहार जो है गर्म करता है लाल, उस पर फिर हथौड़ा चलाता है, तो लुहार का वो वाला लोहा। फिर कसणो दे कंचन क्या, कसणो मतलब कसौटी पे कस के, कंचन क्या शुद्ध किया, सोना बना दिया, कसौटी पे कस के शुद्ध सोना, सोना बना दिया, ठीक है। ताई लिया तत्सार, तत्सार ताई लिया मतलब इस तरीके से ताप के जो है मिला है। तत्सार यानी कि ज्ञान, तत्व का ज्ञान। क्या कहते हैं कबीर कि सतगुरु तो सच्चे पराक्रमी हैं, उन्होंने जो मुझे यानी कि शिष्य को, जैसे लोहार अपने लोहे को लाल करता है, तप तपाता है, उसी तरह सतगुरु जो कि पराक्रमी है उन्होंने मुझे यानी कि शिष्य को <clears throat> जो है तपाकर शुद्ध बना दिया है, कसौटी पे कस के मुझे कंचन कुंदन सोने जैसा बना दिया है। और इस तरीके से सतगुरु ने जो है मुझे तत्व ज्ञान की प्राप्ति कराई है। यानी कि जैसे लुहार है ना, वो लोहे को अग्नि में गर्म करके उसे सदगुरु शुद्ध कर लेता है, वैसे ही जो सच्चा गुरु है वो शिष्य को साधना की कसौटी पे कसकर सोने की भांति शुद्ध कर लेता है। क्योंकि जो माया है वो अशुद्ध तत्व है, उसकी वजह से साधना जो है आपकी अशुद्ध हो जाती है। तो माया जैसे अशुद्ध तत्वों को कसौटी पे कस कस के जो है साधना के द्वारा ही पृथक किया जाता है। और ये जो तत्व ज्ञान है ये मुझे मेरे सदगुरु ने दिया है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं। थापणी पाई थिथि भई सतगुरु दीनी धीर, कबीर हीरा बण जिया मान सरोवर तीर। थापणी, थापणी मतलब स्थापित हो गए, थप गए, है ना। थापणी, पाई मतलब पा लिया, ठीक है। तिथि भई, तिथि भई मतलब स्थिति भई, स्थिति में हो गए, यानी कि एक विचार स्थिति, एक वैसी स्थिति जहाँ पे आपको ज्ञान पता चल गया है, विचार सही हो गए हैं, यानी कि थापणी पाई थिति बही, ऐसी स्थिति में होने का मैंने अनुभव किया। कैसी स्थिति में? विचार वाली स्थिति। सतगुरु दीनी धीर, सतगुरु ने दीनी मतलब दी है, ठीक है। धीर स्थिरता, यानी कि मेरी चंचलता को, मेरे मन के भटकाव को दूर करके मुझे क्या है, स्थिरता दे दी है। कबीर हीरा बणजिया, हीरा मतलब आप वही सुंदर जी हीरा, बणजिया मतलब वाणिज्य का कर्म किया, हीरो का व्यापार किया।
मान सरोवर तीर कहाँ पे? हृदय की धरती पे, अपने दिल के एक तरीके से तट पे, मानस तट पे, ठीक है। तो यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ कि सतगुरु ने मुझे साहस और धैर्य प्रदान किया है और मेरी जो चंचलता है उसको छुड़ा के एक विचार स्थिरता प्रदान की है। इसकी वजह से कैसी स्थिति बन गई, ऐसा लगा मुझे जैसे मैं एक विचार भूमिका में स्थापित हो गया हूँ। कबीर ने अपने हृदय में, अपने दिल में ज्ञान रूपी हीरे का व्यापार किया है। इसका मतलब ये हुआ कि सतगुरु का जो सानिध्य है उससे ही ज्ञान साधना में उत्कर्ष स्थिति मिल सकती है। क्यों? क्योंकि सतगुरु ने मेरे मन की चंचलता को छुड़वा के मुझे एक ऐसी विचार स्थिति में स्थित कर दिया है जहाँ पे कबीर ने ज्ञान रूपी हीरे का व्यापार अपने मन सरोवर के अंदर किया है। ठीक है, फिर आपका जो संदर्भ प्रसंग व्याख्या है वो सेम रह जाएगा। ठीक है, जैसे आप क्या लिख सकते हैं कि गुरु के प्रति अनन्य कृतज्ञता भाव की अभिव्यक्ति और साथ में गुरु का अकृत्रिम महत्व, इस तरह की लैंग्वेज आपको यूज़ करनी है क्योंकि आप साहित्य के विद्यार्थी हैं, साहित्य आपका वैकल्पिक विषय है। ठीक है, उसका बखान किया है और इसकी बहुत ही सुंदर और मार्मिक अभिव्यक्ति जो है उपयुक्त पंक्तियों में हुई है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका तीसवा। ओके, क्या है? निहचल निधि मिलाई तत्, सतगुरु साहस धीर, निपजी में साझी घना बाटे नहीं कबीर। ठीक है, निहचल निधि, निहचल मतलब अक्षय निधि है ना, परमानंद, या एक ऐसी निधि जो मतलब सबसे अलग है, वैसा धन आपको मिलाई तत्, तत् मतलब तत्व में, तत्व की जो असली ज्ञान है। ठीक है, सतगुरु साहस धीर, साहस देने में धैर्यवान है सतगुरु। ठीक है, निपजी में साझी घना, ठीक है, साझी मतलब भागीदार, हिस्सेदार, घना मतलब ज़्यादा, निपजी मतलब उगी हुई जो मेरे अंदर अब आ गई है, मेरे अंदर प्रकट हो गई है। बांटे नहीं कबीर, कबीर बांटता नहीं है। देखिए इसका क्या मतलब हुआ कि सतगुरु ने मुझे साहस और धैर्य दिया है, इसकी वजह से अब मुझे परमानंद रूपी निधि यानी कि संपत्ति जो है वो प्राप्त हो गई है, यानी कि मुझे आत्म तत्व का साक्षात्कार हो गया है। इस उपज को मैं बांटना चाहता हूँ, है ना। क्या है, निपजी में साझी घड़ा, ये मेरे अंदर इतना ज़्यादा आनंद हो गया है इस ज्ञान को प्राप्त करके कि मैं इसको बांटना चाहता हूँ, लेकिन इसको बांटना संभव नहीं है। ठीक है, इस कर्ष उपज को बांटना संभव नहीं है।
क्यों? क्योंकि आत्मदर्शन की ये जो अनुभूति है इसमें कोई भागीदार नहीं बन सकता, भला ये तो खुद से ही आपको करनी पड़ती है। ठीक है, यानी कि सतगुरु की मदद से मुझे जो परमानंद की अनुभूति हो गई है वो एक कृषि की उपज की तरह मेरे पास बहुत ज़्यादा हो गई है। मैं इसको बांटना चाहता हूँ, इसके बहुत साझेदार हो गए हैं, लेकिन मैं बांट नहीं सकता क्योंकि आत्म तत्व का ज्ञान तो हमें स्वयं से ही प्राप्त करना पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी वन, चौपड़ी मांडी चौहटे अरद उर्द बाजार, कहे कबीरा रामजन खेलो संत विचार। आसान है। देखिए चौपड़ी मतलब चौपड़, जो एक चौपड़ नामक खेल खेलते थे ना पांडव और कौरवों के बीच जो हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्या है, मांडी चौहटे यानी कि चौराहे पे, ठीक है, चौहटे मतलब चौराहा, जैसे चार रास्ते निकल के जाते हैं। अरद उरद बाजार, अरद उरद मतलब बाजार, मतलब बाजार के अंदर। कहे कबीरा रामजन, रामजन जो राम के भक्त हैं, यानी कि स्वयं कबीर जो हैं, कहे कबीरा रामजन स्वयं कबीर जो हैं, जो राम के अन्य भक्त हैं, खेलो संत विचार, हे संतो विचार करके ध्यान पूर्वक जो है इसको खेलो। तो क्या कहते हैं, बाजार के मध्य चौराहे पर चौपड़ खेल की बिसात बिछाई गई है। यहाँ पे जो ये चौपड़ है ये प्रेम योग भक्ति का खेल है, और जो बाजार का चौराहा है ना, ये एक तरीके से विषय वासनाओं के बीच में, इस जो संसार रूपी भव सागर है, जो माया का जाल है, उसके बीच में, यानी कि इतने सारे माया के बीच में जो प्रेम योग भक्ति है, इसकी चौपड़ जो है बिछाई गई है। और कबीर कहते हैं कि हे संतो, तुमको ये जो खेल है बहुत विचार पूर्वक खेलना होगा। राम के भक्त कबीर कहते हैं कि हे संतो, इस खेल को विचार पूर्वक खेलो। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। पासा पकड़िया प्रेम का सारी किया शरीर, सतगुरु दावा बताइया खेले दास कबीर। पासा यानी कि जो चौपड़ में वो छह अंकों वाला पासा होता है ना, लूडो में भी आजकल जो खेलते हैं, वो पकड़िया प्रेम का, यानी कि जो पासा है वो कैसा है, वो प्रेम का है, प्रेम से चौपड़ खेलनी है। सारी किया शरीर, सारी वो कपड़ा होता है जिसपे वो चौपड़ वाला जो गेम है वो बना रहता है। इस शरीर को वो कपड़ा बना लिया जिसपे खेल खेलते हैं, और प्रेम को, प्रेम भक्ति को क्या है वो आपका जो छह अंकों वाला पासा होता है वो बना लिया। शरीर की इस चौपड़ पे प्रेम रूपी पासे से जो है भक्ति का खेल कबीर खेल रहे हैं। सतगुरु दावा बताइया, और दाव कैसे लगाना है ये किसने बताया, सतगुरु ने, मेरे गुरु ने। ठीक है, खेले दास कबीर, और खेल कौन रहा है? कबीर दास, जो कबीर हैं वो खेल रहे हैं। तो ये तो बिल्कुल आसान हो गया। कुछ कुछ का तो मीनिंग ना आप सिर्फ एक एक वर्ड्स का मीनिंग अगर समझ जाएंगे तो नहीं भी व्याख्या पता है तब भी निकाल लेंगे। तो क्या बता रहे हैं कि कबीर ने चौसर खेल के प्रतीक के रूप में प्रेम का जो योग है उसको सांकेतिक रूप से बताते हुए कहा है कि ये जो चौसर का खेल है मैंने अपने शरीर के भीतर ही खेला है और वैसे ही खेलते हुए प्रेम तत्व को पासे के रूप में मैंने अपनाया है, शरीर के रूप में बिसात बिछाई है और जैसे जैसे सतगुरु ने कहा है उनके निर्देशानुसार दांव फेंकते हुए कबीर ने अपना खेल खेला है। ठीक है, यहाँ पे देखिए विशेष में कुछ बातें ध्यान रखिए। एक तो चौपड़ जो खेल है इसका रूपक के रूप में बहुत सुंदर प्रयोग कबीर ने किया है, क्योंकि शरीर को सारी बनाया है, प्रेम को पासा बनाया है। ठीक है, फिर इससे ये भी पता चलता है कि तत्कालीन समाज में चौपड़ खेल की काफ़ी लोकप्रियता रही होगी, क्योंकि कबीर अपनी सखियों में जो है लोक जीवन के उदाहरणों को प्रयोग करते हैं। फिर जो पहली पंक्ति है चौपड़ी मांडी चोटे अरद उरद बाजार, इसमें आपका जो अनुप्रास अलंकार है उसका प्रयोग जो है हुआ है। ठीक है, तो अनुप्रास अलंकार और चौपड़ के खेल के रूपक का प्रयोग, ये दो बातें विशेष के लिए आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब हमारे सिर्फ चार दोहे रह गए हैं, इनको कंप्लीट कर लेते हैं। <clears throat> ठीक है, बल्कि तीन रह गए हैं, तो आपका अभी थर्टी थ्री है। सतगुरु हमसु रीचि करी एक कया प्रसंग, बरस्या बादल प्रेम का भिजी गया सब अंग। बिल्कुल आसान है। सतगुरु हमसु मुझसे, रीचि कर खुश होकर, रीच कर, सतगुरु ने मुझसे खुश होकर एक कया प्रसंग, मुझे एक ज्ञान की बात दी। बरस्या बादल प्रेम का, प्रेम की ऐसी बारिश मुझ पे हुई कि मेरा अंतर मन सब कुछ उसके अंदर भीग गया। ठीक है, तो क्या कहेंगे कि कबीर उस क्षण की अनुभूति व्यक्त कर रहे हैं जब गुरु ने उनको परम ज्ञान की उपलब्धि कराई है। वो बताते हैं कि सतगुरु ने मेरे भक्ति भाव से, मेरी जिज्ञासा से खुश होकर मुझे परम ज्ञान दिया और परम ज्ञान की प्राप्ति इतनी आह्लादकारी थी, इतनी ज़्यादा खुशी देने वाली थी कि मुझे ऐसे लगा जैसे प्रेम का बादल फट गया हो और मेरा अंग अंग प्रेम की वर्षा में भीग कर सराबोर हो गया हो। ठीक है, ये इसके विशेष में आप क्या ध्यान रखिएगा कि देखिए यहाँ पे प्रेम और भक्ति की गहरी मस्ती है ना, इसकी बड़ी भावपूर्ण व्याख्या जो है कबीर ने सामने रखी है। कबीर देखिए आरंभ में क्या थे, हठयोगी थे और भावनाओं को काम में नहीं समझते थे ईश्वर की प्राप्ति में, लेकिन आगे चलकर जब उन्होंने सूफियों से प्रेम भावुकता को सीखा तो फिर इन्होंने उसका चरम उदाहरण अपनी कविताओं में प्रस्तुत किया है और उपयुक्त पंक्तियां उन्हीं उदाहरणों में से एक है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
कबीर बादल प्रेम का हम परी बरस्या आई, कबीर बादल प्रेम का हम परी बरस्या आई, अंतरी भीगी आत्मा हरी भई बनराई। कबीर बादल प्रेम का, प्रेम का जो बादल है, भक्ति ज्ञान का जो रस है, है ना, हम परी बरसिया आई, मुझ पर जो है बारिश उसकी हो गई है। अंतरी अंतर मन, मेरा जो अंदर का मन है वो भीग गया, मेरी आत्मा भीग गई। हरी भई हरी भरी हो गई, बनराई वो जो बाग वन होता है जहाँ पे आपके सब पेड़ लगे हुए हैं। तो कबीर क्या कहते हैं कि जो साधक है वो अंतर आत्मा तक ज्ञान की बरसात से ओत-प्रोत हो गया है। और जैसे जंगल हरे भरे हो जाते हैं बारिश के होने से ही, वैसे ही साधक इस ज्ञान के रस से, भक्ति प्रेम के रस से परिपूर्ण हो गया है और उसका मन जंगल की तरह हरा भरा हो गया है। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे? कबीर कहते हैं प्रेम मेघ रूप सतगुरु की असीम भाव वर्षा होने से मेरी जो अंत चेतना है वो रस से परिपूर्ण हो गई है। परिणाम स्वरूप मेरा जो पूरा अंतकरण है, मेरा जो हृदय है वो हरियाली से भर गया है। यानी कि मेरी जो सृष्टि है प्रभु मैं होने से क्या है वो चेतना से समृद्ध हो गई है और मुझे सांसारिक जो मोह माया रूप संबंधी दुख थे उनसे मुक्ति मिल गई है। यानी कि जो विषय विकार में दग्ध साधक था, है ना, माया के विषयों में जो पड़ा हुआ साधक था, उस पे जब प्रभु प्रेम रूपी बादल की बारिश हुई तो उसका जो हृदय रूपी वन था वो फिर से हरा भरा हो गया, क्योंकि रस भरी बरसात से चारों तरफ हरियाली छा गई। ठीक है, चलिए फिर आज की वीडियो का हमारा लास्ट वाला दोहा है, ये हम देख लेते हैं। पूरे सुपरचा भया सब दुख मेल्या दूरी, निर्मल कीनी आत्मा ताथे सदा हुजूरी। ठीक है, पूरे सु, पूरे सु मतलब संपूर्ण से, पूरे से, ठीक है, अखंड जिसको बोलते हैं। ठीक है, परचा भया, परचा मतलब परिचय, मेरा परिचय हो गया पूरे से, उस परमात्मा से, उस अखंड से जब मेरा परिचय हो गया। ठीक है, क्या है, सब दुख मेल्या दूरी, मेल्या मतलब दूर रख दिए, सारे मेरे दुख क्या है दूर हो गए। निर्मल कीनी आत्मा, मेरी जो आत्मा है वो निर्मल हो गई, शुद्ध हो गई, विनम्र हो गई, प्रेम से भर गई। ताथे सदा हजूरी, ताथे इसीलिए, सदा अब हमेशा, ठीक है, हजूरी मतलब मैं प्रत्यक्ष रूप से सामने रहूँगा, सानिध्य की अनुभूति मुझे होती रहेगी। कहने का मतलब ये है, कबीर कहते हैं अब क्योंकि मेरा मन निर्मल हो गया है, मैं पारदर्शी हो गया हूँ, तो अब मैं हमेशा जो है उस परमात्मा के साथ प्रत्यक्ष रूप से उसको अनुभव करता रहूँगा।
यानी कि कबीर कहते हैं गुरु कृपा से जो अखंड ब्रह्म भाव है उससे मेरा संपूर्ण परिचय हो गया है और मेरे सभी प्रकार के जो अभावजन्य दुख थे, ठीक है, दुख मेलिया दूरी, मेरे जो अभावजन्य दुख थे वो दूर हो गए हैं। अब मेरे जो आत्म भाव है उस वो व्यापक हो गया है, मेरे हृदय में निर्मलता हो गई है। इसीलिए प्रभु का जो भाव है, मेरा जो प्रेम है, वो सदैव प्रत्यक्ष बने रहेंगे। ठीक है, <clears throat> इसके विशेष में आप ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो वैष्णवी भक्ति चेतना है, है ना, वो जो है आपको दिखाई पड़ती है। ठीक है, इसके अलावा आप ये बता सकते हैं कि जो <clears throat> प्रभु के प्रति अनन्य कृतज्ञता भाव है वो तो उनकी हर पंक्ति में दिखता है, क्योंकि वो अपनी हर पंक्ति में बताते हैं क्योंकि सतगुरु ने मुझे ऐसा बताया, सतगुरु का निर्देशानुसार मैंने दांव खेले, सतगुरु ने मुझे सहजधार्य दिया, उसकी वजह से मुझे जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई है। इसलिए इन सारी पंक्तियों को क्या कहते हैं, गुरुदेव को अंग। चलिए, तो आपके जो 35 दोहे थे स्टार्टिंग के वो कंप्लीट हो गए हैं, जो कि गुरुदेव को अंग के तहत आते हैं। कल की वीडियो में सुमिरन को अंग के आधे दोहे लेके मैं आपके सामने हाजिर होती हूँ। तब तक आप इनको पूरा करके सुन लीजिएगा, कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, वो मुझे काफ़ी मोटिवेट करती है। और आजकल की जो समय चल रहा है इसमें एक दूसरे के प्रति काइंड रहिए, एक दूसरे की केयर कीजिए, अच्छी बातें बोलिए, अपना और अपने परिवार का बेहद ध्यान रखिए। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलते हैं कल। Thank you, thank you very much.